हलो एब्रीवन, वेलकम टू दा चैनल, तो चलिए दोस्तों कंटिन्यू करते हैं विजन आईएस में 2022 के करेंट अफैस की मैगजीन का अगला लेक्चर दोस्तों, हम लोगों ने एकोनॉमी के करेंट अफैस कवर कर ले थे, इसके लावा लास लेक्चर में हम लोगों ने वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चलिए एंवार्मेंट का पहला टॉपिक समझते हैं और एंवार्मेंट का हमारा पहला टॉपिक है कॉप 15 ओफ यूनाइटेड नेशन कंवेंशन टू कंवेंशन टू कॉंबेट डेजरिटिफिकेशन जिसको शॉट में यूएं सी का जाता शॉट में और यूनाइटेड नेशन कंवेंशन टू कंवेंट कंवेंट डेजरिटिफिकेशन कंक्लूड रिसेंट्ली तो मनें बताया ना अभी पंदरवें मीटिंग हुई थी जिसकी वह से यह टॉपिक न्यूज में आ गया है अब समझ लेते हैं यून सी सीडी की बारे में और डीटेल में यून सी सीडी को दोस्तों स्टेब्लिश करा गया था 1994 में यह एक सोल लीगली बायंडिंग इंटेनेशनल एगरिमेंट है इंपोर्टन लाइन है याद कि लिजे इस लाइन को यह एक सोल है मतलब एक मात्र एगरिमेंट है और यह बाइंडिंग हैं चीक है इंक्लूडिंग 196 कंट्री पार्टी एंड यूरोपियन उनियन तो याद रहेंगे 196 कंट्रीज हैं और एक क्या है यूरोपियन उनियन है तो टोटल 197 मेंबर्स हैं इंडिया भी आपको पता होना चाहिए यूँएंट सीडी का सिगनेटरी है यूँएंसी सीडी करता है कि हम लोग जो है कॉडिनेटेड तोर पर एक्षन लेंगे ताकि तो पुट वर्ड और पाथ टु लैंड डिग्रेडेशन और कार्बन नूट्रालिटी तो दोस्तों आपको पता है दुनिया जो है लैंड को एक तरीके से बहुत खराब कर जा रही है तो हम कॉडिनेट कॉडिनेटर कॉडिनेटेड मैनर में ऐसे एक्षन लेना चाहते है था कि लैंड डिग्रेडेशन वो कम हो और कार्बन नूट्रालिटी भी हो सके ठीक है कॉप 15 जो अभी मीटिंग हुई थी यह अभी दजान में हुई थी ठीक है कोटे दी और और तीम जो थी कॉप 15 की वो तो याद देखें जो कॉप की मीटिंग है यह बाई एनली होती है कबसे 2001 से ठीक है आयोप आपको इतना क्लियर हुआ होगा आप समझ लेते हैं की आउटकम क्या आए 2015 मतब यह पंदरवी मीटिंग से क्या की आउटकम निकल कर आए है पहला है न्यू कमिटमेंट कौन कौन सी नई कमिटमेंट करी गई है इस पंदरवी मीटिंग में देख लिजे इन्हों ने बोला कि हम अक्सिलेरेट करेंगे और यह क्या करेगा यह सपोर्ट करेगा अशिफ्ट फ्रॉम संब्रियक्तिव प्रविव प्रोथु ब्रॉक्तिव्ट मेंजिम्ट अगला है इन्हों ने इन्लिए इन व rare हम एक्ट्रेस करेंगे फोज मीटिगेशन और डिसप्लेस्मेंट को आपको पता है और आ degradation और आपको पता है forced migration और displacement क्यों होता है क्योंकि आप जब जमीन ही खराब कर दोगे लैंड डिग्रेट करोगे तो लोग जो है और विजले तरीके से फोर्ज होंगे ना migrate होने के लिए by creating a social economic opportunities that increase rural resilience and livelihood stability इसको improve करेंगे अगला है improve करेंगे women's involvement in land management ठीक है as important in the for effective and land restoration तो women का involvement बहुत ज़रूरी है इसके लावा इन्होंने बोला कि हम address करेंगे sand dust storms और other escalating disaster risk को by designing and implementing plan and policies including early warning risk assessment and mitigating their human made cause at source एक और देख लीजे इन्होंने बोला कि हम ensure करेंगे greater synergy among three आपको पता है तीन रियो कंवेंशन सुएं थे कौन कौन सी रियो कंवेंशन से थी पहले विवी थी conventional biological diversity आपको पता होने चिए रियो ब्राजिल में शहर है तो यहां पर तीन कंवेंशन हुई थी तो इन्होंने बोला कि हम तीनों जो सो कंवेंशन से उनमें सिनर्जी बठाएंगे कौन कौन सी कंवेंशन पहली है कंवेंशन और बियोजिकल डाइवसिटी दूसरी तो यूए नेशन फ्रेमवर्क कंवेंशन और क्लाइमेट चेंज तो तीनों की तीनों जो है रियों में हुई थी आप देख लेते निव डिकले अभी दिजान मतलब शहर के नाम पर ही डिकलेरेशन इशू होती है दोस्तों ठीक है अभी दिजान डेकलेरेशन ओन अचीविंग जेंडर इक्वारेटी फोर सक्सेस्फुल और लैंड रेस्टोरेशन ठीक है अगला है को 15 लैंड लाइफ लगसी डिकलेरेशन विच रिपोर्ट ग्लोबल लैंड आउटलुक टू ठीक है अगला है ड्रॉट इन नंबर्स 2022 रिपोर्ट तो दोस्तों 2022 में एक रिपोर्ट आई थी इसमें बताया गया कि ड्रॉट कितने आये थे देख लिजिए की फाइंडिंग्स सिंस 2000 नंबर एंड डूरेशन और रोट्स है ठीक है बट तुक लाजस्ट लाजस्ट लेके निश्यूमन टॉल फॉन नाटीन टॉल फॉन नाटीन तो देख लिजिए जितने भी डिजास्टर आते हैं उसमें जो ड्रॉट है ना इसका परसेंटेज 15 है लेकिन यह सबसे लाजस्ट क्या है है हुमन टॉल है दोजार शॉ इसमें मोर दन 2.3 बिलियन पीपल फेस वाटर यह तो आपको पता हिए कि वाटर स्ट्रेस बहुत ज्यादा पूरे वर्ड में फेस करा जा रहा है इंडिया इस रिपोर्ट में देख लिए इसमें बोला गया है कि भारत के लगबग तू थर्ड कंट्री जो है वह सफर कर रह सबसारा अफरीका जो कंट्री है वहां पर जितना डॉट वर्लेबिटी है वैसा ही भारत का भी कंपेर करा गया कि भारत की भी कंडिशन सबसारन अफरीका के जैसी है सीवेड डॉट्स आर एस्टिमेटेट तो हैव रिडूजड इंडिया ज्रोज डॉमेस्टिक प्रोड़ बिजनेस फोर लैंड इनिशेटिव एमड अट ब्रिंगिंग विजिबिलिटी टूदा कमिटमेंट्स मेड बाइपार्ट्स पेटिंग कंपनीज तुवर्ट लैंड डिग्रेडेशन निउट्रालिटी बोथ इन सप्लाइचेंज और सीएसर एक्टिविडिटी तो दोस्तो बिजनेस फोर लैंड इनिशेटिव का एम सिंपल है कि जो भी कंपनीज वगारा ने कमिटमेंट कर रखें किस चीज को लेकर दोस्तों लैंड डिग्रेडेशन निउट्रालिटी को लेकर ठीक है वह उन रिजल्ट को चक करना कि वह जो कंपनी ने कमिटमेंट बनाये हैं वो कितने विजिबल हैं और कितने विजिबल नहीं है मतलब उन्हों का जो इनिशेटिव लिया है उसका कुछ रिजल्ट आभी रहा है नहीं आ रहा दूसरा है साहिल सोर्सिंग चैलेंज टू इनेबल कम्यूनिटी इस ग्रोइंग ग्रेट ग्रीन वाल आपको पता है साहिल डी ठीक है जीजी डबलू इजन अफ्रीकल लेड मोव्मेंट टू ग्रोव एट थाजन किलोमेटर नेच्रल वंडर आपको पता ही है आठ जार किलोमेटर लंबी एक तरीके से पेड़ों की वाल बनाना चाहते ताकि साहरा जो डेजट है उसको आगे बढ़ने से रोका जा सके ठीक है ड्रॉट लैंड अन्यू यूंसी सीडी पॉब्लिक अवेडनेस के अपने कंपेंट तो देख लिए यूंसी सीडी जो है कंपेंट भी चला रहा है जिसका नाम है ड्रॉट लैंड ठीक है दोस्तों इतना आयोप आपको क्लियर हुआ होगा ये लैंड डीडेशं एंड डेजाटिफिकेशन इन 다डिया भारत में दे ले देख लेते है क्या स्टेटस है ये डीकलाइन इन प्रोड्र तेफिकेशन और अफ लैंड तो आपको पहली बात तो डेपनेशन ही पता होनीचे कि land degradation होता क्या है तो land degradation मतलब क्या होता है कि जब land की productivity decline होने लगती है तो उसी को कहेंगे कि land का degradation हो रहा है ठीक है और productivity decline हो यह किस चीज में दोस्तों in terms of biodiversity economy resulting from various cause including natural process भी हो सकता है climate भी हो सकता है human dominance हो सकता है यह सारे के सारे कारण होता सकते हैं जिसकी वसे productivity में decline देखने को मिल सकता है the term desertification is subset of land degradation is referred as land degradation occurring in dry land regions तो देख लिजें जो desertification है यह land degradation का एक छोटा टम है देखिए land degradation है वो बड़ा टम है एक मान लिजे और desertification जो उसका in dry land region जो भी dry land region है वहाँ पर जब land degradation होता है तो हम उसको बोलते हैं desertification ठीक है जैसे कि dry land area कौन कौन से होते हैं जैसे arid होता है semi-arid होता है dry sub human regions होते है humid regions होते हैं दोस्तों ठीक है around 69% of India of India falls under dry land तो भारत का 69% इलाका जो है associate dry land में आता है around 98 million hectares अगर percentage में बात करे जाए तो 30% of India's total geographical area जो है अगर नंबर में बात करे जाए तो 328.7 mega hectares अंडरवेंट लैंड डिग्रेडेशन डूरिंग टूटाउज़न नाइन टूटाउज़न नाइटी नाइटी सोचे दोज़र अठारा उन्निस में ही तीस प्रतीशन जोई भारत का area कहां कैसे चला गया land degradation में चला गया अराम 23.79% 2018 की बात हो रही है और एरिया अंडरवेंग डिज़रिफिकेशन लैंड डिग्रेडेशन विद रिस्पेक्ट टू टोटल जोग्रिफिकल एरिया ऑफ दे कंट्री इस कंट्रिबूटेट बाय राजिस्तान महाराष्ट गुजरात करनाटका लग्दाक यूटी ज कहां कौन कौन से राजियों में पाए जाता है राजिस्तान में सबसे ज़्यादा महाराष्ट गुजरात करनाटका लग्दा कि ओडरवाइस ठीक है दोस्तों आप समझ गया होंगे कि इन स्टेट्स में लैंड डिग्रेडेशन सबसे ज़्यादा हो रहा है अगर भारत में बैजरिफिकेशन होता रहा तो इसका इंपक्ट क्या होगा तो पहला तो आपको पता ही है यह सोच्यो एकनोमिक इंपक्ट आएगा जिसे कि रिडियूस होगा लैंड प्रोड़क्टिविटी ओबिसली रिडियूस करे हो जाएगा लैंड अबिलिटी तू स्टोर वोटर ऑ अगला है एक्जिस्टिंग सोसाइटल टेंशन्स एंड फॉस मिटिगेशन अगला इंपक्ट क्या होगा है इंपक्ट पर इंपक्ट आएगा क्यों कि दोस्तों आपको पता है बहुत सारी जूनोटिक डिजिस पैदा होंगी ठीक है वाटर एंड फूड बॉन डिजिस आएगा और जिसकी विए से रेस्पिरेटरी डिजिस भी देखने को मिलेंगी दोस्तों ठीक है पॉलिटेंट की वज़े से हाइयर थ्रेट्स ऑफ मैलनुट्रिशन फ्रम रिडिउस फूड अब आपका लैंड डिडिशन होगा तो फूड की जो उत्पादन है वो भी कमी मे आएगी और फूड की उत्पादन में जब कमी आएगी तो मैलनुट्रिशन देखने को मिलेगा ठीक है रेडियूस्ट फूड और वोटर सप्लाई भी देखने को मिलेगा मोर वोटर एंड फूड बॉन डीजिस ठीक है अब बिजली ज्यादा वाटर और फूड बॉन डीज इसके अलावा क्लाइमेट चेंज भी देखने को मिलेगा ठीक है जिब लैंड डिग्रेडेशन होगा तो लैंड डिग्रेडेशन आपको पता है एक बहुत बड़ा ड्राइबर है क्लाइमेट चेंज का थूड एमिशन ऑफ ग्रीन हाउस गैसे रेडूस्ट अरेडूस्ट जब लैंड डिग्रेड हो जाएगा थो यॉट लैंड वो मनिक तक है कि दो लेंड यूज़स इंड यूस प्लानिंग डेश्ट में लिख सकते हो कि क्रियेट हमको क्रियेट करना चीह विंड ब्रेक्स को ठीक है विंड ब्रेक्स आपको पता है बहुत सारे जो डेज़ट होता है उसको आगे बढ़ाती रहती जैसे एक्जामपल ले लिजे राजिस्तान राजिस्तान का ऐसे माना जा रहा कि जो डेज़ट है थार मरुस्ताल हमारा वह दूसरे राज्यों में भी फैल रहा है पंजाब हर्याना वगरा में फैल रहा धीरे-धीरे क्यों क्योंकि हवाय चलती है उसको खीच की ले जाती है तो देख लीजे हम कैसे कर सकते हैं विंड को जो संट आगे वढ़ रहे है उसको रोका जा सकता है Eufica में बीचला जा रहा नहीं मने बता है 8000 किलो मिटर ग्री लंबी ग्रीन वॉल्प बीट करी आ अफ्रीका में अगला बहुबर में लिख सकते हो इंप्रूविंग अग्रो नॉमिक्स प्रैक्टिस तो हम लोगउ को एग्रोनोमिक्स प्रक्टिस इंप्रोब करनी है जिसे कि सच आज रिटेंशन आफ रेजिडियोज रियूस करना है तीलेज को लोकली अडप्टेटिटिप और इस्तमाल इंटर क्लोपिंग करनी है ग्रॉप रोडेशन करना है इंटिगरेटर सोयल फर्टिलिटी में आपको प provision of quality planting material price support instrumental or mechanism इन सब को इंप्रूब करना पड़ेगा sustainable forest management भी करना पड़ेगा sustainable forest management का एम simple है provide करना timber को भी fiber को भी biomass को भी Non timber को भी resources can provide long term livelihood for communities reduce करना है risk of forest conversion to non-forest uses ठीक है तो इसी को कहते है sustainable forest management मतलब देखिए forest का इस्तेमाल कीजिए कोई माना ही नहीं है लेकिन इस तरीके से कीजिए कि फॉरेस्ट जो है पूरी तरीके से खतम ना हो ठीक है अधर इंटरनाशनल इनिशेटिव और स्कीम्स को देख लेते हैं पॉलिसी को देख लेते हैं जो की इसको लेकर लेकर ली गई है लेंड डिग्रेडेशन को पहला है इनिशेटिव और डिड्यूसिंग लेंड इग्रेडेशन इसका एम सिंपल एप स्टेंथन करना और इंप्लिमेंटेशन ऑफ एग्जिस्टिंग फ्रेमवर्ग तो प्रिवेंट हाल्ट रिवर्स लेंड इग्रेशन विदिन जीट्वेंटी मेंबर स्टेश्ट अन ग्लोब लेवल पर भी ठीक है इनिशेटिव लॉंच अंडर दा यूंसीडी तो यूंसीडी के अंत्रकत कौन-कौन से इनिशेटिव लॉंच करें गया है पहला लैंड डिग्रेडेशन न्यूटरिटी ठीक है टागेट्स सेटिंग प्रोग्राम यूंसीडी इस सपोर्टिंग इसको लॉंच करा गया था और इसके जरिये हम लेवरेज करना चाहते हैं पॉब्लिक मनी को तो रेज प्राइबिट कैपिटल फो सस्टेनेबल लैंड प्रोजेक्स अगला जो इनिशेटिव लिया गया है यूंसीडी दोरा वह है लैंड फॉर लाइफ प्रोग्राम इसके यह हम six to address the challenge of land degradation, desertification and mitigation of dot तो यह इसका aim है सिंपल सा है ठीक है दोस्तो अगला है दोस्तो बॉंच चैलेंज बॉंच चैलेंज आपको पता है लॉंच करा गया था by the government of Germany and IUCN in 2011 तो याद रिखिए 2011 में शुरू करा गया था बॉंच चैलेंज जर्मनी और IUCN 12 यह ए ग्लोबल It is a global goal to bring 150 million hectares of degraded and deforest landscape into restoration by 2020 and 350 million hectares by 2030 तो यह इसका target है कि जो भी 150 million hectare degraded land हो चुका है इसको 2020 तक restore करना है और 350 million hectare land को 2030 तक restore करना है तो बॉंच चैलेंज आपको पता होना चाहिए लैंड को restore करने के लिए है इंडिया ने भी pledge कर रख्या कि हम लोग restore करेंगे 21 million hectare of degraded and deforested land 2030 तक तो यह भारत का target है भारत की target के बारे में आपको पता होना चाहिए reducing emission from deforestation and forest degradation जिसको short में red plus कहा जाता है तो red plus आपको पता होना चाहिए इसमें क्या है हम दोस्तों इससे reduce करना चाहते से emission from deforestation और forest degradation से देख लिए इनिशेटीव बाइ UN FCC creates a financial value for the carbon stored in forestry by offering incentive to developing countries to reduce emission from forested land and invest in low carbon parts to sustainable development यह इसका aim है सिंपल साथ ठीक है दोस्तों आयोब आपको clear हुआ होगा तो दोस्तों इसके जरीए आपको पता चली गया होगा red plus का aim कहा है तो यह initiative लिया गया था UN FCC की दोरह यह आपको पता होना चाहिए इसके जरीए हम create करना चाहते हैं financial value किस चीज़ के लिए for carbon stored in forest by offering incentive for developing countries to reduce emission from forest lands and invest in low carbon parts to sustainable development अगला है इंडिया's initiative schemes और policies अब देख लेते भारत ने कौन कौन से initiative या scheme policies ली है तेख लिए पहला है इंडिया promotes sustainable land management practices in agriculture sector तो भारत ने ओबिजली एक policies अपना रखे कि हम लोग जो है sustainable management practices को अपनाएंगे agriculture sector में और कैसे अपनाएंगे तो कि भारत सरकार ने बहुत सारी scheme launch करी है जैसे कि देख लिए प्रधान मंत्री फस सारी scheme आप याद कर सकते हो एक और देख लिए भारत ने जो initiative लिया है वह है इस रोस desertification and land degradation land degradation atlas तो भारत का जो इस रो है इसने land degradation atlas तयार करा है map तयार करा है देख लिए of entire country to provide data for policy makers तो विजली जब हमारे पास map होगा proper data होगा उसी के साब से हम policy बना पाएंगे तो इस रो land and ecosystem management program जिसको short में slam कहते है स्टेनेबल लैंड और ecosystem management program which is jointly implemented by government of India and global environment facility तो यह दोनों मिलकर इस initiative को launch कर दिया इन लोगों ने और इसका aim simple है promote करना sustainable land और ecosystem management को ठीक है तो यहां पर कुछ additional informations भी दी हुई है इनको भी देख लेते हैं दोस्तों ठीक है आयोप आपको desertification वाला पू concept clear हुआ होगा लेकिन यहां पर थोड़ा additional information दीए इसको समझ लेते हैं sustainable development goal connection तो आपको पता है हम लोगों ने SDG goal setup कर रखे हैं जो total 17 SDG goal है जिनको हमें 2030 तक अचीव करना है तो sustainable development goal connection भी रेख लेते हैं sustainable development goal नंबर 15 क्या कहता है 15 गोल कहता है कि life on land cause for the protection restoration sustainable management of land based ecosystem तो दोस्तों यह जो goal है अब यूपी PCS exam में पहुच्छा भी गया था कि बताओ land degradation को लेकर जो SDG goal number क्या है तो goal number पूचा था तो आपको पता होना चीव 15 गोल नंबर है ठीक है in doing so target 15.3 specifically aims to achieve the land degradation तो दोस्तों जो पंदरवा गोल है पंदरवा का अगर specifically बात कर जाए तो 15.3 जो है यह जो वो कम करना है 2030 तक ठीक है ड्राइवर्स and causes of land degradation and desertification कौन-कौन से कारण है जिसकी वह से land degradation होता है desertification होता है यह मेंस के परस्पेक्टिफ से जधा important रहे देख लिए पहले तो natural drivers और यहां पर anthropogenic drivers यानि human बोल सकते हो human influence नेचरल में बात करी जाए तो wind erosion बहुत बढ़ा कारण है दूसरा water erosion ठीक है इसके लाब है chemicals natural occurrence of alkaline chemicals movement of the subsoil chemicals example salinity to the surface यह कारण है फिजिकल कारण जो natural के अंदर ही आते है वह है फिजिकल क्या है water locking हो गया geomorphological हो गया changes caused by mining and other activity अगला है हजारस हजारस में आ जाता है जैसे forest fire लग जाती है cyclone आ जाता है drought आ जाता है यह भी land degradation cause करते हैं अगला है पर्माफ्रेस थाइंग यह भी बहुत बड़ा कारण है anthropogenic कारण की बात करें तो पहला agriculture and related activities है जैसे कि overuse of fertilizer improper soil management eutrophication shifting cultivation एक सेक्टा यह human कारण है pressure of population population बढ़ती है उसकी वैसे भी land degradation होता है livestock grazing obviously यह भी कारण है land use changes आपको पता है land का अलग अलग तरीके से इस्तमाल होरा जैसे कि habitation के तौर पर manning के तौर पर industries के तौर पर deforestation को तौर पर जिसकी वैसे land बहुत ज्यादा डिग्रेड हो रहा है climate change एक बहुत बड़ा कारण है और यह भी एक human made कारण है pollution तो आपको पता है humans करते हैं prevalent process responsible for desertification land degradation in the country 2018-90 तो देख लिए कौन-कौन से कारण है जि हाँ vegetation degradation की वैसे 9% जो है land degradation हो रहा है wind erosion 6% contribute करता है वहीं अदर जो है अदर में क्या किया जाता है sanity water logging forest shattering mass movement यह 74% contribute करते हैं land degradation को लेकर ठीक है आप देख लेते हैं कुछ successful practices जो की अपनाई गई है और जिसकी वसे हम लोगों ने देखा है result की land degradation जो है कम हो रहा है उन sustainable practices को भी देख लेते हैं यह आप means में लिख सकते हो जैसे कि इन जामनी विलेज इन तेलंगना तेलंगना का एक जामनी विलेज है यहाँ पर people cultivated vegetables, kitchen, gardens that improved overall productivity तो यहाँ पर याद रखिए इन लोगों ने kitchen gardens बनाय जिसकी वैसे land की productivity काफी इंप्रूव हुई है दूसरा है दोस्तो रन अफ कच गुजरात में एक बनी रीजन है कौन सा रीजन बनी रीजन land restoration was done by developing grasslands which helped in achieving land degradation neutrality तो यहाँ पर दोस्तो grasslands डवलप करे गए जिसकी वैसे land degradation neutrality अचीव करी गई वहीं घाना की बात करी जाए तो घाना में दोस्तो community and land management groups बनाय गए ठीक है और इनको train करा गया एंपावर करा गया as community educators in sustainable land management practices like formulation of participatory land use plants establishment of SLM committees यह घाना में प्रेक्टिस अपनाए गई वहीं क्यूबा की बात करी जाए क्यूबा में ड्रॉट देखे गए थे दोज़ा 14 से 17 में new varieties of crops that are resistance to extreme weather including tomato onion garlic were encouraged that encouraged that helped in reversing land degradation obviously यहां पर नई variety जो है crop की वह introduced करी गए जिसकी वैसे land degradation में reverse देखने को मिला अग इसके लावा कुबल की desert in orders इसकी बात कर लेते हैं इनर मंगोलिया यह इनर मंगोलिया में आता है इसने अचीव करा large-scale desertification control through policy support industrial investment market oriented participation of farmers and hurtsmen ठीक है अगला topic है हमारा वो है sustainable city development समझते है sustainable city development topic news में क्यों आ गया हाली में UN habitat has identified multi hazards vulnerabilities, urban sprawl, weak urban mobility and green blue disconnect as passing issues for जैपूर city तो दोस्तों जैपूर city को लेकर यह सारी की सारी चीज़े बोली गई है क्योंकि UN habitat ने बोला कि हाली में UN habitat ने बोला कि जो जैपूर city है यहां पर multi hazard vulnerabilities देखने को मिली है जैसे कि urban sprawl है weak urban mobility है green blue disconnect है तो यह सारे के सारे issues जैपूर city में ही देखने को मिली है जैपूर city ही एक मात्र नहीं है दोस्तों बहुत सारे शहर हैं यह बहुत जहां पर मतलब जो city एक तरीके से वलने बहुत cities जो है वो वलनेबल देखने को मिली है इसके बारे में और समझते हैं more on news UN Habitat has based its findings on sustainable city integrated approach pilot जिसको SCIAP project कहा जाता है तो इस project के आधार पर ही इन्होंने जैपूर के बारे में यह सारी की सारी चीज़ें बताई है अब समझ लेते हैं वाई sustainable city होता क्या है तो दोस्तो एक sustainable city वो city है जो की design करी गई है to address social environmental economic impact through urban planning city management तो देख लिजे आप किसी city को इस तरीके से design कर रहे हो plan कर रहे हो manage कर रहे हो जिससे आप social issues भी address कर रहे हो ठीक है environmental issues भी handle कर रहे हो economic impact भी handle कर रहे हो तो हम कहेंगे कि वो city जो है क्या है sustainable city है ठीक है a sustainable city offers a good quality of life to current residents but doesn't reduce the opportunities for the future residents to enjoy तो आपको पता है sustainable की अगर आपको definition पता है तो sustainable की definition यह ही है कि आप अभी तो अपनी जो जरूरते हैं नीड्स हैं उनकी पूरो करो लेकिन अपनी जरूरतों को पूरे करते समय इतना मत करने लग जाना कि जो future की future generation आने वाली है उसकी नीड्स को खतम कर दो तो यही बोला जा रहा है कि sustainable city offer करती है good life अभी current residents को लेकिन यह reduce नहीं करती opportunities for future residents to enjoy ठीक है की sustainability issues faced by Indian cities तो कौन-कौन से sustainability issues है जो भारत के शहर जो है वो face करते हैं पहला है greenhouse gas emission and climate change यह बहुत बड़ा issue face करा जाता है sustainability issue ठीक है with growing population and energy demand in fast developing Indian cities आपको पता है population जो है भारत के शहरों में increase हो रही है जैसे दिल्ली मुंबाई शहरों में और यहां पर energy की demand बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है cities are one of the main contributors to India's greenhouse gas emission इसलिए cities जो है greenhouse gas emission बहुत ज़्यादा करती है देख लिजे as per IPCC report urban areas जैसे cities वगरा are uniquely vulnerable to climate change events like flooding, sea level rise, cyclones, heat waves, water stress among others साफ साफ IPCC report में बोला गया है कि जो urban areas है यहां पर सबसे ज़्यादा आपको environmental effect देखने को मिलेंगे जैसे flooding आपको पता है मुंबाई में हर साल flooding आ जाती है sea level rise, cyclone यह सब कुल देखने को मिलेगा अगला sustainability issue जो देखा जाता है शहरों में वह है congestion or traffic congestion creates transportation problems obviously, significant increase in traffic emission ठीक है greenhouse gas and other air pollutant emission leading to increase in overall greenhouse gas emission and poor air quality sprawling cities that increase the use of automobiles also directly contribute to green India's energy imports ठीक है अगला है people's well-being यह भी sustainable issue face करा जाता है people's well-being according to the world health organization poor air quality is currently one of the main issues for all cities where toxic air leads to heart and respiratory disease आपको पता है शहरों में इतनी गंदी हवा रखिये जैसे कि दिल्ली और गाजियाबाद का तो number top पे आता है दिल्ली और गाजियाबाद ऐसे शहर है जा कि हवा जो है अगला sustainability issue face करा जाता है वो है changes in land use and land cover reduced green cover lands leads to decrease in carbon absorption and increase in surface temperature a serious threat to city's resilience capabilities आपको पता है जो landscape है या land cover जो है cities का बहुत चेंज हो रहा है आपको पता है green जो cover है वो reduce होता जा रहा है जिसकी विए से carbon pricing को जाता था लेकिन अब तो सिंख भी नहीं हो पारा जिसकी विससे बहुत ज़्यादा आपको गर्मी देखने को मिलती है social and environmental challenge compound each other यह अगला sustainable issue है कौन सा social और environmental challenge जो है compound each other एक दूसरे को compound करते हैं देख लिजे increasing differences between high income and low income areas are common in cities आपको पता है high income areas और low income जो areas है वो आपको देखने को मिल जाएंगे cities में high urban land housing costs are pushing the poorest population into areas that are prone to flooding landslides and other natural disaster especially slums and other informal settlement कहने का मतलब यह है आपको पता है जो लोग reach होते जाते हैं sayro में वह पता आपको जमीन खरीथे रहते है और जमीन जो अरपटे रहते हैं जिसके वीश्य पूर पको प्यजिक not आपको पता है जब लोग देखने सब्छा आपको पता हैं जो जएपार निबल कराथ धोर नहीं हो पाता है उपक्ता और Children's Education, Women Empowerment, उनकी Health ये सब कुछ सफर करता है, अगला Sustainable Issue है वो है, Urban Sprawl and Population Influx, आपको पता है, with fast city growth, infrastructure development does not keep at pace with rapidly expanding city areas, जिस तरीके से cities बढ़ रही है, पोपुलेशन उनकी बढ़ रही है, उस हिसाब से infrastructure development नहीं हो पा रहा है, जिसकी वैसे बहुत बड़ा Issue देखने को मि मिलता है, जैसे कि देख लिए, capacity of roads, insufficient, दिल्ली में अगर आप रहते तो आपको पता है, roads जो है, कितने jam हो जाते हैं, ठीक है, तो insufficient roads है, lacking seaway system, इतना अच्छा नहीं है, other services constant issues, तो बहुत सारे infrastructure issues देखने को मिलते हैं, ठीक है, दोस्तों, आयोप आपको इतना clear हुआ होगा, अगला sustainable issue है, वो है waste disposal का, आपको पता दिल्ली के अगर बाहर वाले इलाकों में देखोंगे, बड़े बड़े कोड़े के पहार बन रखे हैं, तो waste disposal एक बहुत बड़ी issue है, many cities do not have proper system and facilities to collect or utilize solid waste, and most of the waste are dumped usually into rivers, into open drains, causing inland water bodies to be polluted and water extracted unfit to human consumption, यमुना का आप example लेख सकते हैं पता है, सारा का सारा गंदा जो factory का पानी है, वो भी जाता है, कूडा करकट भी वहाँ जाता है, जिसकी विसे जो water bodies है, वो खराब हो जाती है, और जब water bodies या river वगरा खराब हो जाती है, जिसकी विसे पता है, आपको urban flooding देखने को मिलेगा, भाई, जब पानी जो है, reverse में जाएगा, reverse में क्यों नहीं जाएगा, क्यों आप आपने कूरा करकट कर रखा है, तो जिसकी विसे बारिश में क्या होगा, urban flooding देखने को मिलेगा, अब देख लेते हैं, steps कौन-कौन से लिए गया है, government के दवारा, to overcome some sustainability problems occurring in cities, तो हमने देख लिया, कौन-कौन से sustainability problems हैं, हैं, इन sustainability problems को overcome करने के लिए कौन-कौन से initiative लिए गया है, पहला है, initiative under India's INDC, targeting direct और indirect greenhouse gas emissions reduction and developing, climate change adaptation capabilities, these include, देख लिए पहला हम लोगों रहेने, national smart grid mission चलाया है, दूसरा, national mission for enhanced energy efficiency चला रखा है, energy conservation building code हम लोगों ने अपना रखे हैं, national electric mobility mission प्लान 2020 भी तयार करा था, ठीक है, सच भारत mission आपको पता है, भारत में चलाया जा रहा है, जिसके दर ही हम लोग जो है, जो भी waste generation की problem है, उसको solve करना इसका main aim है, सच भारत mission का, ठीक है, और कैसे focus करेंगे दोस्तों, main focus area कौन-कौन से हैं, सच भारत mission के, household पे है, community पे है, public toilets पे है, as well as solid waste management, इन चारों पे focus है अटरल mission for regeneration and urban transformation, जिसको short में अमरित कहा जाता है, ये भी government के दोरा scheme चलाई गई है, इस scheme का aim simple है, improve करना water supply को, waste water management को, mobility इंप्रूफ करना है, और green areas development करना है, ये अमरित program का aim है, solar cities program भी चलाई जा रही है, और इस program का focus जो है, renewable energy पर है, ठीक है, कि हम लोग जो है, renewable energy develop कर सकें, energy efficiency measure अपना सकें, और कितने cities में लगबख 60 भारत की 60 शायर जो है, वो select करेंगे हैं दोस्तों, ठीक है, अगला प्रदान मंत्री आवास योजना चलाई जा रही है, for all, आपको पता है, a technology submission under the mission facilities, adoption of modern innovative green technologies, building material for faster quality construction of houses, suitable for various geoclimate zones, it also assists cities in deploying disaster resistant and environmental friendly technologies, ठीक है, तो प्रदान मंत्री आवास योजना के ताहित, आपको पता है, BPL जो family है, below poverty line, उनको घर बना के दिया जाएगा, और ये घर जो है, बनाया जाएगा, different different technologies का, इस्तमाल करके, अगला है, smart cities mission, ये भी चलाया जा रहा है, भारत की दोरा, और smart city mission के जरिए हम focus करना चाहते हैं, development of core infrastructure पे, ठीक है, और improvement of quality of life in cities, with a clean sustainable environment as well as applications of smart solutions, ठीक है, तो हमने देख लिया ये सारे के सारे topic, अब यहाँ पर कुछ additional information दी हुई है, इसको भी समझ लेते हैं, about sustainable cities integrated approach, पाइलेट, जिसको SCIAP short कहते हैं, इस project के बारे में जान लेते हैं, इस project का objective का है, इसके जरिए हम integrate करना चाहते है, sustainability strategies into urban planning and management, दूसरा objective है, create करना, एक favorable environment for investment in infrastructure and service delivery, और अगला objective है, build करना, resilience of pilot cities, implementation and funding procedure देख लेते हैं, इस project को implement और funding करने के लिए क्या procedure है, implemented by United Nations Industrial Development Organization and UN Habitat in partnership with Ministry of Housing and Urban Affairs, तो ये तीनों मिलकर implement कर रहे हैं, और इसको fund करा जा रहा है, global environment facility के द्वारा, very very important, world bank से confuse मत कर लीजेगा, it is being implemented in five Indian cities, कौन-कौन सी, जैपूर में, बोपाल में, विजयवाडा, गुंतूर, जो के अंदर प्रदेश में आता हैं, दोनों के दोनों, और माइसूर, इन पांच cities में implement करा जाएगा, की focus areas क्या हैं, देख लीजे, की focus area क्या है, assist करना cities to take actions and implement sustainable planning, दूसरा है, sustainable investment project करना, अगला है, capacity building and knowledge transfer activities पे focus करना, अगला है, towards achieving goal of the different national mission of government of India, या especially स्वच भारत mission, project के outcome क्या-क्या हैं, देख लीजे, इसके जरे reduce, reduce हुआ है cities, greenhouse, gas emission through investment projects and low emission and environmentally sound technology demonstration, अगला है, increased scope and depth of the integrated urban sustainability management, अगला है, promotion of sustainable cities through partnership approach, थीक है, government, regulatory framework, institutional setup, tariff, design, subsidies and guarantees, देख लीजे, कौन-कौन से भारत सरकार दोरा लेए गया है, देख लीजे, private sector, financial share, technical innovation, management role, local knowledge, background, backward forward linkage, यह सब कुछ private sector के दोरा करा गया, sustainable cities को लेकर, other civil uprisings कौन-कौन से लिए गया है, दोस्तों, एक्चुली दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा मैं जल्दी जल्दी उल्टा पता दिया, sustainable cities को लेकर, कौन-कौन से गौर्मेंट ने इनिशेटिव लिए है, कौन-कौन से private sector ने लिए है, और कौन-कौन से other civil service ने लिए है, ठीक है, other civil society ने लिए है, देख लीजे, इनिडिया, तो दोस्तों, कौन-कौन से barriers आ रहे है, sustainable cities को बनाने में, भारत में, ठीक है, पहला है, low environmental awareness, आपको पता है, भारत की population में, environment को लेकर awareness भी नहीं है, तो इस वहे से sustainable cities नहीं बन पा रही है, दूसरा है, inefficient funding, funding नहीं है, पैसा ही नहीं है, ठीक है, अगला है, segmented approach, in cities political and operational structures result in poor integration of plans and actions, obviously plan कुछ और करा जाता है, action कुछ और कर जाते हैं, ठीक है, segmented approach नहीं है, अगला है, insufficient transfer of knowledge, तो transfer of knowledge नहीं होती, अगला है, lack of integrated planning, resulting to sustainable development strategies not being largely taken into account in development plans and are not addressed cohesively in different policy areas, अगला है, low sustainability of externality funded investment project, तो यह सारे के सारे इशू है, जिसकी वैसे हमारी सिटी जो है, sustainable नहीं बन पा रही है, अगला topic है, वो हमारा दोस्तो, state of the world's forest report, तो 2022, तो यह देखिए, यह report आई है, हाली में, state of world's forest report, 2022, देख लिजे, news में क्यों रही, state of the world's forest report, 2022, was released by United Nations Food and Agriculture Organization, जिसको FAO short में कहा जाता है, during World Forestry Congress, तो World Forestry Congress हो रही थी, इसी टाइम पे, food and agriculture culture organization ने, यह report जारी करी है, तो नाम याद के लिजे, कौन जारी करता है, यह report, ठीक है, तो food and agriculture organization के बारे में पहले जानी लेते हैं, यह एक specialized agency है, किसकी United Nation की, इसको establish करा गया था, 1945 में, तो याल कि भालत की आजादी से पहले establish करा गया था, it leads international effort to defeat hunger, तो दोस्तो, food and agriculture organization का aim simple है कि भाई हम लोगों को कुछ international efforts लेने, जिसके जरीए हमें hunger को हराना है, its goal is to achieve food security for all and make sure that people have regular access to enough high quality food to lead active or healthy lives, simple सा aim यही है, तीक है, आगे आगे है, with 195 members including India, to total food and agriculture organization में, 195 members है, food and agriculture organization work करती है, over 130 countries worldwide में, इसके headquarter आपको Italy की राजदानी, Rome में देखने को मिलेंगे, आप इस report के बारे में वापस जान लेते हैं, world forest report के बारे में, it presents data and analysis on the interaction between forest people every two years with a focus on specific pertinent topic, तो यार रखिये, यह जो report है, हर दो साल में जारी करी जाती है, ठीक है, और यह analyze करती है, क्या, analyze करती है कि interaction between forest और people, in the sense, यह नहीं कि बातचीत, बातचीत in the sense कि by people, जो है, forest पे कितना खयाल रख रहे हैं, या उसको कैसा खतम कर रहे है, या कैसे utilize कर रहे है, यह focus करा जाता है, ठीक है, सोफो, सोफो क्या है दोस्तो state of the forest report, तो आपको सोफो अगर मैं बोलने तो confused मत हो जाए, ठीक है, report कही नाम है, सोफोर 2022, explores the potential of three forest pathways for achieving green recovery and tackling environmental crisis, including climate change and biodiversity loss, तो इन्होंने इसाफ साब बोला कि तीन forest pathways हैं, जिसके जरी हम बहुत सारे issues को address कर सकते हैं, top five countries for forest area, देख लिजे, 20-20 million hectares, अगर रशिया की बात केजिए, Russian Federation में आप देख सकते हैं, 18-15 million मिल जाएगा hectare, ठीक है, जो कि अगर percentage की बात के जाए तो 20% Brazil में 497 hectare है, जो कि percentage में 12, Canada में 9%, United States में 8% यह आपको याद करने के जरूत नहीं है, और rest of the world में कितना है, 46% है, अब बात कर लेते हैं, इस report में क्या key findings है, यह important है, forest role and value in ecosystem, forest provide habitat for 80% of MPBN species, तो MPBNS देख लिए, 80% MPBNS को forest habitat provide करता है, 75% bird species को 68% mammal species को, and tropical forest contain करता है, about 60% of all vascular plant species, trees and forest are major means for combating climate change, यह तो आपको पता है कि trees और जो forest है, यह climate change को लड़ने में हमारी मदद करते हैं, लिजे, forest contain करते हैं, 662 million tons of carbon, इतना carbon, सोचे, forest में ही है, which is more than half of the global carbon stock in soil and vegetation, ठीक है, forest absorb करते हैं, more carbon than they emit in 2011-20, 2011-20, 2011 से लेके 20 में, जितनी carbon emit कर यह forest नहीं उससे जाएधा तो उन्होंने absorb करी है, it is estimated that more than half of the world's GDP, सोचे, दुनिया की आधी GDP जो है, depend करती है, moderately और high on ecosystem services, तो obviously world की जो 50% GDP है, वो ecosystem services आती है, अगला finding देखते हैं, deforestation को लेकर, देख लिजे, deforestation को लेकर क्या finding पाई गया है, इसमें बोला गया कि 420 million hectare of forest lost through deforestation between 1990 to 2020, तो देखिए, 1990 से लेकि 2020 तक 400 million, 420 million hectare, जो forest है, वो deforest हो चुका है, the rate of deforestation is declining, but still 10 million hectare per year in 2015-20, सोचे, जो rate है deforestation की वो उसमें भले decline आया है, लेकिन फिर भी number देख लिजे 10 million hectare per year, है, 2015 से 20 तक, deforestation particularly in tropics has been associated with increasing infectious diseases such as dango fever and malaria, यह तो मैंने अभी आपको पता है था, जहां पर deforestation होगा, उसकी वह से क्या होगा, डीजिस तो बढ़ेंगी ही, बढ़ेंगी, अगला जो finding क्या है, benefit to society, तो क्या देखा गया benefit to the society, इस report में, अबाउट 33 million people, 1% of global employment are estimated to work directly in the formal and informal forest sector, तो सोचे, 1% employment है, वो forest sector में से ही आती है, ठीक है, एक सब्सक्राइब दोस्तों, अगर परसेंटेज में बात कर जाए, नमर्स में बात कर जाए, तो दोस्तों, 2.6 billion people relies on wood and other traditional fuels for household cooking, सोचे, household cooking आपको पता है, अभी भी वोड़ बगारा के जरीकरी जाती है, तो 22.6 billion people, अभी भी billion people dependent है, and estimated 4.717 billion people, जो कि 95% of all people outside urban areas, live within 5 km of the forest, ठीक है, disease and forest देख लेते हैं, COVID-19 pandemic में have longer term impacts on wood foil, having pushed an estimated 124 million more people into extreme poverty, सोचे, इतने लोग और poverty में घुश कहते, more than 30% of new disease reported since 1960 are attributed to land use change, तो अभी जितनी disease हैं, आई हैं भी तक, तो 30% जो disease आई हैं, वो क्यों आई हैं, क्योंकि हम लोगों ने land use change, जो है, इसमें बदलाब कर रहा हैं, ठीक है, including deforestation, 15% of 250 emerging infectious disease have been linked to forest, सोचे, 250 emerging infectious disease हैं, उसमें से 15% disease जो हैं, deforestation की वज़े से ही cause हुई है, the cost of global strategies to prevent pandemic based on reducing the illegal wildlife trade, avoiding land use change, and increased surveillance is estimated as US dollar 22 billion to 31 billion, suggestions देख लेते हैं, क्या क्या suggestion करा गया है, इस report में पहला है, report provides three forest pathways for achieving green recovery, अभी मैंने उपर भी बात करी थी, तो तीन इन्होंने तरीके बताया हैं, जिसके जरीए हम green recovery को achieve कर सकते हैं, और टैकल कर सकते हैं, multi-dimensional planetary crisis including climate change और biodiversity, इनको भी address कर सकते हैं, इन तीन रास्तों के जरीए, पहला क्या इन्होंने बोला, कि हम लोगों को halt करना पड़ेगा deforestation और maintain करना पड़ेगा forest को, ठीक है, हम लोगों deforestation पे रोक लगानी है, और forest को maintain करना है, कि more efficient, productive and sustainable agri-food systems are key for meeting future needs for food, while reducing demand for agriculture land, multi-stakeholder engagement is crucial for progress in halting deforestation, obviously आप deforestation को अकेले मिलकर नहीं रोक सकते हैं, आपको multi-dimensional, multi-stakeholder approach अपनानी पड़ेगी, दुसरा इन्होंने step बोला है, क्या step बोला है, कि restoring degradation, degraded lands and expanding agroforestry, तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, restore करना पड़ेगा, degraded lands को और expand करना पड़ेगा agroforestry को, तब ही हम जो है, जो भी issues आ रहे हैं, उसको solve कर सकते हैं, देख लिजे, according to one estimate, the restoration of 350 million of hectare of deforested land, degraded land by 2030, यह तो मैं बता चुका हूँ, target भी रखा है, bond के तहत, could deliver a net benefit of US dollar, 0.729 trillion, इतना benefit पहुचा सकता, अगर हम लोगों ने यह target 350 million का achieve कर लिया है, ठीक है, even in worst case scenario, investing in restoration would return a financial profit of two-third ecosystem types, यह भी हमें फायदा होगा, अगला इन्होंने बोला, यह step उठाओ, जिसकी वैसे आपको फायदा पहुचेगा, वो कौन सा step है, sustainably using forest and building green value change, तो sustainable तरीके से use करना और build करना green value change को, sustainably meeting rising demands will entail increase in supply through restoration, reforestation, afforestation और degraded lands, non-food bio-based industries are estimated to grow by 3.3% per year to 2030, a diverse range of emerging forest based bioproduct has the potential to tap its growth including biochemicals, bioplastic and textile, the involvement of small holders, local communities and indigenous people in forest pathways is essential, ठीक है तो यह सारे के सारे step आप तीन बोले हैं, जिसके जरी हम issues address कर सकते हैं, अब इसी से related news और देख लेते हैं कौन कौन से related news रही है, पहला है global forest resource assessment remote sensing survey जिसको short में FRA 2020 RSS कहा जाता है, इसको release करा गया है, हाली में किसकी दोरा, food and agriculture organization के दोरा release करा गया है, अब देख लेते हैं, इसमें की क्या finding पाई गई है, पहला है global forest कबर देखा, देखने को क्या मिला, इन्होंने बोला, the world has a total forest area कितना का है, 4.06 billion hectares का है, which is 31% of total land area, तो total land area का 31% ये forest पे forest पाया जाता है, the tropical domain has the largest proportion of the world's forest, आपको पता है बाई जो tropical वाला हिलाका है, यहां पर सबसे ज्यादा world's largest forest पाया जाते हैं, लगवा कितना 45%, उसके बाद boreal पाया जाता है, उसके बाद temperate में forest पाया जाते हैं, उसके बाद subtropical domain में पाया जाते हैं, deforestation को लेकर क्या finding पाई गई है, इन्होंने बोला, rate at which forests are disappearing, slowed by nearly 30%, दोस्तों इन्होंने बोला कि जो rate है, दर है, deforestation की उसमें कमी देखने को मिली है, कितने 30% की कमी देखने को मिली है, लेकिन अभी भी deforestation हो रहा है, from the first decade of the century to the period from the 2010 to 2018, highest deforestation in 2000, say 2018 occurred in South America followed by Africa, तो इन्होंने बोला सबसे ज्यादा जो deforestation देखने को मिला है, वो South America में, South America में देखने को मिला है, उसके बाद Africa में, Africa had the largest annual rate of the net forest loss, net forest loss की बास करिया है, तो सबसे ज्यादा Africa में देखने को मिला है, and Asia had the highest net gain of the forest area, तो Asia में सबसे ज्यादा net gain देखने को मिला है, forest area में 2010-2020 के मकाबले, main drivers of deforestation क्या क्या है, इन्होंने बोला crop land expansion, आपको पता है agriculture बहुत ज्यादा बढ़ा है, जिसके विए से deforestation हो रहा है, ठीक है, is the main driver of deforestation causing almost 50% of global deforestation, उसके बाद आता है livestock grazing जो कि अकाउंट करता है 38%, तो सबसे बढ़ा तो आपको पता है agriculture ही होगा, तो दोस्तों यहां पर कुछ additional information दी हुई है, इसको भी थोड़ा सा समझ लेते हैं, यह विसकत नहीं, कोई भी additional information नहीं है, मैंने सारा का सारा बता दिया, तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पर रुकते हैं, थोड़ा सा लेक्चर लंबा हो गया, कोई बात नहीं, तो अगले टापिक जो है national policy on biofields 2018, इसको अगले लेक्चर में cover करेंगे, अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो लाइक कीजिए, और चैनल को subscribe करना मत भूलिए, टॉखे, टैसे हमें हम पर बात नहीं का लेक्चर किह बाते हैं, तो ऑन्रе लेक caf करेंगे तो लाइक का लेक्चर को से डो़ाए birthday क Шे शेल शेले से हमत थाइक्त, येक्चर लेक्चर करते हैं, तो विया करेंगे तो या खव help ध